तो बिसक्री दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करूंगा कि अगर आपको 5 साल या 10 साल या 8 साल का Experience हो गया के कंपनी सारा experience चेक करती हैं पांसल दससाल 8 साल का for example आपकी कोई 10 साल पहले कंपनी तो बंद होगे क्या उसका भी background वरिफिकेशन होगा तो वह ही डिसकस करेंगे आज किसी वीडियो में वीडियो को लास्ट तक आप देखते रहे ना जितना भी कन्फूजन है डाउट है वो पूरा के लिए इसमें होने वाला है तो ज्यादा टाइम ने लिए वीडियो को शुरू करते हैं नमश्कार दोस्तो वह चाहे तो आपकी प्रिवेस कंपनी का भी बैक्ग्राउंड वरिफिकेशन ना करा है और वहां पर जॉब दे देती है अब यहां पर प्रॉब्लम क्या होती है कि जैसे हम लोग की पांच साल या दस साल पहले कंपनी होती है जाए स्टार्ट अप किया होता है तो वह कंप लेटर यह है यह और भी कोई कम्यूकेशन होता है या आपका अगर पीफ वगएरा वहां पे मिल रहा होता है तो पीफ की पास्बुक जो होती है वो अलग-अलग बनती है या अगर आपको ऐसा लग रहा है किसी प्रॉब्लम हो सकती है और आपका सेम अकाउंट नमर हो तब नेक्स कंपनी में जाना तो सारे डॉकुमेंस रिटेन लेना और मेल लेना ताकि आने वाले दिनों में यानि की फ्यूचर में आपको वह सब चीज़े फेस ना करनी पड़ें इस तरीके की एक्स्प्रियंस लेटर नहीं है मेरी कंपनी बंद हो गई वह सारी चीज़ेंग औ आपके पास सारे डॉकुमेंट्स हैं और मेल बैसिकली वही कंपनी मांगती हूं जो एक बड़ी और्गनाइजेशन जो बहुत अच्छे से बैक्ग्राउंड वरिफिकेशन करते हैं लेकिन अगर मैं यहां पर बात करूं एक स्मॉर और ऑर्गनाइजेशन की तो वह क्या कर करते हैं कि प्रीवियस दो या तीन साल का एक्स्पीजियंस लेटर वहां पर लेकर काउंट करके और वह सो करा लेती हैं बस उतने से ही साटेस्वाइड हो जाते हैं लेकिन अगर जो बिग ऑर्गनाइजेशन हों को होते हैं तो पांस साल या दस साल तक का भी बैक्राउंड करा लेते हैं तो यह यहां पर थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है मल्टिनेशनल कंपनीज में की बहुत प्रीवियस एक्स्पीरियंस तो वहां पर प्रॉब्लम लेकर मैं स्मॉल और्गनेजेशन की बात करूं तो वहां पर इतनी ज्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पर त कंपनी कई बार होती है कि अगर आपके पास हार्ड कॉपई है तो वह भी उससे भी मांगते हैं पहले होता न आ हम जासे हो original होने चाहिए वो सारे document और scan copy वो मांगते हैं फिर जब आपका joining होता है यानि कि onboarding होती है तो फिर वो सारे hard copy documents है जो भी होते हैं वहाँ पर मांगते हैं बसक्ते हैं आपकी qualification लाइक टेन टॉल थे रजूएशन वगरा किया तो वो सारे documents original होने चाहिए और उससे onboarding आपकी करा नहीं होती है अगर आपकी दस साल पहले की company बंद हो गई है आपके पास अगर hard copy भी है तब भी इस चल जाती है और जो बेग इंटर्व्यू दो वहां का process समझो और अगर वहां से जॉब तो ऐसे भी नहीं है अपने पास और इनकेस जॉब मिल गई तो ठीक है नहीं मिली त चीजे थी और सारी चीजें आज की दुनिया में possible हैं अगर पैसा है पैसा फेक होगे तो सारी चीजे पॉसिबल हो सकती है बस आपको अपना effort देना है आपको डिल करा कितना जदा जदा पंदा दिन एक महीने डेल महीने ही problem होगी ना उतना आयो हो उस वीडियो से आपको का सब्सक्राइब कर दे देता हूं और चैनल को सब्सक्राइब कर भी लेना चाहिए क्योंकि यही एक ऐसा चैनल है जहां पर आपके confusion है डाउट किलियर होते हैं जो कि मेरा नाम है श्यूब मैंब तक में नेक्स वीडियो में तिल रैन है वाग ग्रेट मुमेंट और डोंट फ